नमस्कार दोस्तों इंगलिश का फंडा में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम रोजाना यूज होने वाले 50 इंगलिश सेंटेंसे के बारे में सीखेंगे चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुवात करते हैं आज का पहला सेंटेंस है प्यारे दोस्तों आशों को चुपाना बड़ा मुश्किल है इस वेरी डिफिकल्ट तो हाइड टियर्ज तुम्हारी शादी कब हुई अब हर कोई अजनभी लगता है मा बाप का आशिरवाद कभी बेकार नहीं जाता वह मेरा सोतेला बेटा है तुमने पहले मुझे कभी नहीं बताया क्या मुझे सारी बाते तुमसे पूछनी पड़ेंगी हमारे बीच में कोई नहीं आ सकता मैं कैसे किसी का दिल तोड सकता हूँ तुम और अच्छा कर सकते हो तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते मैं तुम्हारे वादे की कदर करता हूँ मैंने कभी तुम पर उंगली भी नहीं उठाई क्या ये तुम्हारे पसंद है तुम खड़े क्यों हो क्या तुम बत्तमीज हो मैंने किसी और को वादा किया है तुम हमें कैसे छोड़ सकते हो मुझे कोई नहीं समझ सकता मैं तुम्हारे लिए कौन हूँ मुझे मत बताओ मुझे क्या करना चाहिए जाओ और अपना काम करो गो और अपना काम करो तुम भर्ष पर क्यों सोय हो सिर्फ तुमने मुझे बचाया था तुम मुझे कितना पसंद करते हो वह नेंद में कुछ बड़ बड़ा रहा था क्या वह धंग से खाना खा रहा है अजनभियों की तरह व्यभार मत करो मैं तुम्हें दोश नहीं दे रहा यह तुम्हारी खुद की जिंदगी है बरबात मत करो क्या तुम बहरे हो मेरे घर से निकल जाओ क्या हम कहीं दूर जा सकते हैं क्या तुम्हें ये मोशम पसंद नहीं क्या तुम्हें दोखा दे रहे हो आर यू डिसीविंग में तुम्हें दुबारा से वही गलती कर रहे हो यू आर रिपीटिंग दे सेम मिस्टेक ये सुभह की बात है ये लो और इसे सिलो तुम मेरे से कुछ छुपा रहे हो यू आर कंसिलिंग सम्थिंग फ्रम मी हो सकता है ये मेरा गलत फैसला है ये ये वह बता सकते हो तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है क्या कोई ऐसी बात है जो तुम मुझे नहीं बता सकते दो यू हाव एनिफिंग यू कांट शेर विद में थोड़ी देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो तुम पूरी रात सोचते रहे तुम्हारा चाल चलन बदल गया है यूर मैनरिजम है चेंज़ तुम मुझे नजर अंदाज क्यों कर रहे हो जैसे भी हो उन्हें समहलो तुम्हें ठंड लग जाएगी यू विल गेट कॉल्ड यू विल गेट कॉल्ड अगर आप हमारे चैनल पर बिलकुल नई हैं तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना अब ना ख्याल रखें सुरक्षित रहें जै हिंद जै भारत